5 अगस्त से 11 अगस्त तक का समय तुला राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ अगस्त माह के इस दूसरे सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। ये जो अगस्त माह के सात दिन होंगे, इन सात दिनों में कौन-कौन से योगों का निर्माण होगा, ग्रहों की स्थिति कैसी होगी और इनका जो प्रभाव है वो किस तरह से आपके इन सात दिनों को प्रभावित करेगा, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में विस्तार से मिलेगी। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाए हमारे चैनल के साथ। अब देखिए, ये जो सप्ताह है 5 अगस्त से 11 अगस्त तक, इस सप्ताह में योग तो कई बनेंगे, लेकिन जो सबसे अच्छा योग होगा वो होगा शिव योग। शिव योग में इस सप्ताह की शुरुआत और इस सप्ताह का जो लाभ है वो तुला राशि के जातकों के लिए बेहद शुभ रहेगा। बाकी इस सप्ताह में गज केसरी योग भी बनेगा, सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेंगे, कई योग और बनने वाले हैं। शश नाम का राजयोग भी बना हुआ है और कहीं ना कहीं सूर्य का प्रभाव भी आपको मिल रहा है, आपकी राशि के स्वामी शुक्रदेव का प्रभाव भी आपको मिल रहा है। अब इस सप्ताह में क्या कुछ खास होगा, क्या उपाय आप कर सकते हैं, क्या चीजें आपके लिए अच्छी रहेंगी और किन चीजों से आपको सावधानी रखनी है, चलिए जानते हैं विस्तार से। सबसे पहले तो देखिए, तुला राशि के जातकों के लिए ये सब सप्ताह है बेहद शुभ है। सावन के तीसरे सोमवार से ये सप्ताह की शुरुआत हो रही है। उसके अगले दिन मंगला गौरी व्रत है, मंगलवार का दिन भी है और ये सप्ताह आपके लिए उन चीजों के लिए बहुत ही ज्यादा शुभ होने वाला है, फलदायी होने वाला है जो आप अपने सपनों को पूरा करना चाहते थे। यानी काफी समय से आप इंतजार कर रहे थे अपने सपनों को पूरा करने के लिए, कुछ ऐसे काम आपके जिनको आप करना चाह रहे थे, तो बहुप्रतीक्षित सपने पूरे होने के योग बने हुए हैं। साथ में आपका साथी, आपका, आपके जो साथी है, आपका जो मित्र है, वो भी काफी मददगार आपके लिए सा, आ, साबित होने वाले हैं। आपके अपनों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा, उनका समर्थन प्राप्त होगा। और पूर्वार्ध का जो सप्ताह का समय होगा, यहाँ आपके एक तो जो योजनाएं बंद होने वाली थी, योजनाएं बंद हो गई थी, उन योजनाओं पर आप काम कर सकते हैं। दूसरा, आपको बाजार में अटके हुए धन की प्राप्ति का योग भी बनेगा। इस दौरान आप अपने करियर, अपने कारोबार, इनके साथ अपने परिवार से जुड़ी जिम्मेदारियों का भी पूरी तरह से निर्वहन कर पाएंगे। इस दौरान आपके प्रिय, आपके करीबी, इन आपके करीबियों के साथ आपकी जो है बॉन्डिंग तो अच्छी रहेगी ही, लेकिन वो आपकी उपहार का लेन देन भी आपके साथ करेंगे। कुछ अगर गलतफहमी कुछ आपके अपनों के साथ हो गई थी, कुछ गलतफहमियां चल रही थी, तो उन गलतफहमियों को दूर करने के लिए भी ये सप्ताह बेहद अच्छा रहने वाला है।
अब यहाँ मैं शिक्षा की बात कर लेती हूँ पहले। तो देखिए, एजुकेशन की बात की जाए तो जो भी इस राशि के स्टूडेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारियों में लगे हुए हैं उनके लिए भी ये वीक गुड लक लेकर आया है। बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो उस मेहनत का फल आपको जरूर देखने को मिलेगा। वो मेहनत आपके लिए बहुत अधिक फलदायी रहने वाली है। उच्च शिक्षा के लिए किए गए प्रयास आपके सफल होंगे। इस दौरान बौद्धिक और भावनात्मक लाभ आपको प्राप्त होंगे। ये सप्ताह रिसर्च वर्क और पठन पाठन का कार्य करने वाले लोगों के लिए भी बहुत शुभ होने वाला है। आपको, अगर आप एक टीचर हैं, शिक्षक हैं, तो आपको अपने कामकाज के लिए, अपने कार्य के लिए सम्मानित किया जा सकता है। तब क्या होगा, आप अपने पेशे में मनचाहे लाभ प्राप्त कर पाएंगे और साथ में तरक्की के जो सपने देख रहे हैं वो तरक्की को भी आप देख पाएंगे। चलिए अब घरेलू महिलाओं की बात करें तो देखिए, जो सप्ताह का उत्तरार्ध का समय होगा, इस उत्तरार्ध के समय में घरेलू महिलाओं के लिए बड़ा अच्छा है। आपका ये वीक धार्मिक आध्यात्मिक कार्यों में भी रहेगा और अपने फ्रेंड सर्कल में बिताने के लिए भी अच्छा रहेगा, कुछ धार्मिक आयोजन में शामिल होने के लिए भी अच्छा रहेगा, कुछ आप ट्रेवल वगैरह भी इस समय कर सकते हैं, या ये धार्मिक ट्रेवल भी हो सकता है, अपने दोस्तों के साथ भी घूमने का रह सकता है। प्रेम प्रसंग की दृष्टि से देखा जाए तो भी अच्छा दिख रहा है। अगर आप किसी को अपने दिल की बातें बोलना चाह रहे हैं, काफी समय से आप इंतजार कर रहे हैं, तो ऐसा जरूर करें। इस सप्ताह में आपकी बात बन सकती है। प्रेम संबंध के मामले में भी अच्छा समय है ये। प्रेम संबंध भी आपके अच्छे रहेंगे, उत्तम दिखाई दे रहे हैं और आपके पार्टनर के साथ आपका रिश्ता भी बहुत मजबूती से बनता हुआ दिख रहा है, मजबूत रिश्ता रहेगा। ये आपकी जो दृष्टि है ना, आपका जो काम करने का तरीका है वो बड़ा पॉजिटिव है। जो एक लगता है ना कि आपके चारों तरफ धुंध छाई हुई थी, आप उसको अपने प्रयासों से हटा पाएंगे और ये आपकी प्रगति को जो बाधित कर रही थी धूल, उसको आप समय रहते हुए उससे बाहर निकलेंगे। दूसरों के सामने अपनी हैसियत के बारे में कभी खुलकर चर्चा ना करें, सामने वाले को समझने दें, ऐसी बेवकूफी वाला काम बिल्कुल भी ना करें। और साथ में अपने धन को संजोना सीखें। देखिए, आपके पंचम भाव में शनि ग्रह बैठे हैं। शनि आपके लिए यात्राओं का योग बना रहे हैं। छोटी-छोटी यात्राएं, छोटी-छोटी यात्राएं, थोड़ा भागदौड़ भी रह सकती है, लेकिन आराम भी देगा और सुकून भी देगा। परिवार को भी आप पर्याप्त समय दे पाएंगे, उनके साथ अच्छा वक्त बिता पाएंगे, जो शिकायत वो कर रहे थे उन शिकायत को दूर कर पाएंगे।
आपकी चतुराई आपके काम आएगी और आपके करियर के लिए तो है ही, आपके करियर के लिए तो काफ़ी अच्छा ही रहने वाला है। अच्छे और सफल फलों की प्राप्ति की संभावनाएं ज़्यादा बन रही हैं शुरुआत से ही, क्योंकि आप मेहनत करके भी चलेंगे, अपने प्रयासों को रफ्तार भी दे पाएंगे, अपना ध्यान भी केंद्रित कर पाएंगे, तो उनका रिजल्ट भी उसी तरह से आपको देखने को मिलेगा। भाग्य भी सपोर्ट देगा, कार्यक्षेत्र में तरक्की भी होगी और जो इस राशि के यंग हैं, युवा हैं, उनको सपोर्ट प्राप्त होने वाला है अपनों के द्वारा। उनको अपनों के द्वारा सपोर्ट से अच्छे चीजें दिखेंगी। आपकी चार्मिंग पर्सनालिटी है, जो ये पर्सनालिटी भी बहुत हद तक आपके प्रोजेक्ट को सफल बनाने में कामयाबी हासिल करेगी। बाकी तो देखिए पारिवारिक जीवन भी अच्छा है और प्रेम संबंध भी अच्छे हैं और इस राशि के लोगों को किसी महिला की मदद से कुछ अच्छे काम जरूर बनने वाले हैं। और सप्ताह का जो अंतिम समय होगा वहां क्या होगा, आप पार्टी के मूड में रहेंगे। किसी वैवाहिक कार्यक्रम में भी आप सम्मिलित हो सकते हैं, पार्टी के मूड में भी रहेंगे। अच्छा, आ, कुछ एलर्जी वगैरह की समस्या हो सकती है, एलर्जी वगैरह का थोड़ा सा ध्यान रखें। वैसे तो हेल्थ अच्छी है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि एलर्जी वगैरह हो जाए, तो उसका ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। और कुछ चीज़ों में ऐसा रह सकता है कि मन में अहंकार ना आ जाए, उस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान रखना है। बाकी ये सप्ताह मैं कहूँगी हर एक मामले के लिए, हर एक चीज़ के लिए बहुत ही उत्तम रहने वाला है। आप एक कार्य करें, जब भी आप सुबह को स्नान करें तो स्नान के पानी में थोड़ा सा गंगा जल की बूंदें डालें और तब स्नान करें। इससे आपकी एनर्जी अच्छी होगी, आपके अंदर पॉजिटिविटी रहेगी, नेगेटिविटी आपकी दूर होगी। और प्रतिदिन ओम शुक्राय नमः इसका मंत्र का जाप जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।